दोस्तों, आज मैं आपके साथ जो कहानी शेयर करने वाला हूं, यह कहानी सुनने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि मुझे अभी कुछ एक्शन ज़रूर लेना चाहिए और मेरे टाइम की वैल्यू यह है कि मुझे अभी मेरे इस टाइम को बचाना है और कुछ बड़ा करके दिखाना है। ये कहानी आपको ज़िंदगी भर याद रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों हम कहानी कभी नहीं भूलते और हमें कहानियाँ ज़िंदगी भर याद रहती हैं। दोस्तों, हम कोई लेसन पढ़ते हैं या कुछ सीखते हैं तो उसे हम कुछ दिनों के बाद भूल जाते हैं, लेकिन कहानी हमें ज़िंदगी भर याद रहती है। दोस्तों, ये कहानी है एक किंगडम की, एक ऐसे राज्य की जहां हर पाँच साल में एक राजा को चेंज किया जाता था। दोस्तों, जब भी किसी राजा के पाँच साल पूरे होने वाले होते थे तब उसको भेज दिया जाता था एक ऐसे जंगल के अंदर जहां पर उसको खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं होता है, जहां पर बहुत जंगली जानवर होते हैं और वही उसको खा लेते थे। अब उसके बाद एक राजा के पाँच साल कंप्लीट होते हैं, तब उसको नए कपड़े पहनाए जाते हैं और उस राजा को हाथी पर बैठाया जाता है और उसके बाद उसको गुड बाय कहने के लिए उसको एक बोट पर बैठा दिया जाता है और उसको भेज दिया गया एक ऐसे जंगल में जहाँ पे उसको खाने और पीने के लिए कुछ भी नहीं होता है, जहाँ पे वो अपना गुजारा भी नहीं कर सकता है। जैसे ही उस राजा को भेज दिया जाता है, अब उस राज्य के लोग सोचने लगते हैं कि अब हमारे राज्य का नया राजा कौन बनेगा। तब उनको पता चलता है कि हमारे राज्य में एक बंदा ऐसा है जो बहुत होशियार इंसान है और उसको हमारे राज्य का राजा बना देना चाहिए। जैसे ही राज्य के सभी लोग उसके पास चले जाते हैं और उस बंदे को रिक्वेस्ट करते हैं कि क्या आप हमारे राज्य का राजा बनोगे, तो वह बंदा मना कर देता है, क्योंकि उसको सारी बातें बताई जाती हैं कि जब भी हमारे राज्य में किसी राजा के पाँच साल पूरे हो जाते हैं तो उस राजा को एक ऐसी जगह पर भेज दिया जाता है जहां पर उस राजा को जानवर ही खा लेते हैं और वहां पर जीवन नहीं है। तब उस जगह के लोगों ने उनको बोला कि प्लीज़ आप हमारे राज्य के नए राजा बनिए, क्योंकि आप बहुत होशियार और चालाक भी हो और आप अच्छे तरीके से हमारे राज्य को चला लोगे। दोस्तों, सभी की रिक्वेस्ट के बाद उस इंसान ने बोला कि हाँ, मैं आपके राज्य का नया राजा बनने के लिए तैयार हूँ और इस बात से मैं सहमत भी हूँ कि पाँच साल के बाद मुझे ऐसे जगह पर भेज दिया जाएगा जहाँ पर कोई जीवन नहीं है। जैसे ही वो इंसान उस राज्य का नया राजा बन जाता है, तब उसके तीन दिन के बाद वो राजा अपने लोगों से पूछता है कि वो कौन सी जगह है जहाँ पर हर राजा को पाँच साल पूरे होने के बाद भेज दिया जाता है।
वो नया राजा अपने लोगों के साथ उस जंगल के अंदर विजिट करके देखता है कि कौन सी वह जगह है जहां पर सभी राजाओं को मरने के लिए छोड़ दिया जाता है। उसके साथ ही वो यह भी देखता है कि उस घने जंगल में पिछले बहुत राजाओं की लाशें भी पड़ी हुई हैं और वो जंगल इतना ज़्यादा घना है कि वहाँ पर बहुत अलग अलग तरह के जानवर रह रहे होते हैं। उसके बाद उस नए राजा का चलता है दिमाग। वो सब देखने के बाद वो राजा एक गजब का प्लानिंग करता है। वह राजा उस पाँच साल में बहुत ही गजब का प्लानिंग करता है। दोस्तों, आपको यहीं से कुछ सीखना है। जब राजा देखता है कि ये बहुत ही ज़्यादा घना जंगल है और यहाँ बहुत जंगली जानवर भी हैं, मेरे पाँच साल पूरे हो जाने के बाद मुझे इस जंगल में तो कतई नहीं आना है और इसके लिए मुझे कुछ करना होगा। उसके बाद राजा अपना दिमाग चलाता है। राजा पहले ही साल में उस जंगल के सारे पेड़ों और पौधों को कटवाता है और राजा ने वो सारी चीज़ें वहाँ से हटवा दी जिससे वो जंगल इतना घना लग रहा था और वहाँ के सारे जानवरों को भी वहाँ से हटवा दिया। दोस्तों, राजा ने दूसरे साल में उस ओर काम किया और उस जगह को ऐसा बनवा दिया जिससे वो जंगल ना लगे। दोस्तों, तीसरे साल में वहाँ पे एग्रीकल्चर का काम चलाया गया और चौथे साल में वहाँ पर काफ़ी सारी बिल्डिंग, कॉम्प्लेक्स और रोड बनने भी शुरू हुए। उसके साथ ही वहाँ पे लोगों ने काफ़ी सारे घर बनाने भी शुरू कर दिए। पाँचवें साल में वहाँ पर तो लोगों का रहने का इंतज़ाम भी कर दिया। इन पाँच सालों में ये सारी चीज़ें करने के साथ ही राजा अपनी सेविंग भी कर रहा था। दोस्तों, जैसे ही उस राजा के पाँच साल पूरी तरह से कंप्लीट हो जाते हैं तो उस राजा को भी नए कपड़े पहनाए गए और उस राजा को गुड बाय करने के लिए उसे एक हाथी पर बैठाया गया। लेकिन उस राज्य के लोगों ने देखा कि राजा तब भी हंस रहा है। पिछले हर साल ऐसा होता था कि जब भी किसी राजा के पाँच साल कंप्लीट हो जाते थे तो वे सभी राजा रोते रोते जाते थे, लेकिन ये राजा तो हंसता हुआ जा रहा है। जब लोगों ने उनसे पूछा कि आप इतने हंस क्यों रहे हैं, यानी कि आप इतने खुश क्यों हो, तब राजा सबको बोलता है कि जब आप दुनिया में आते हो, यानी कि जब आपका जन्म होता है तो पूरी दुनिया हंसती है और आप तब रोते हो, लेकिन कुछ ऐसा करके जाओ कि ये पूरी दुनिया रोए और आप हंसते हुए जाओ। दोस्तों, यह लाइन आपने बहुत बार सुनी होगी। ठीक उसी तरह उस राजा ने भी ऐसा ही करा। उसने अपनी ज़िंदगी को ऐसी बना ली थी कि वो हंसता हुआ उस जगह पर जा रहा था। अब उसके बाद वह राजा बोलता है कि इससे पहले जितने भी राजा आए थे वो उस पाँच साल में राज करने में, मज़े करने और ऐशो आराम की लाइफ जीने में इतने खो जाते थे कि वो भूल ही जाते थे कि उनको पाँच साल बाद एक ऐसी जगह पर भेज दिया जाएगा जहां पर उनको मरना पड़ेगा।
लेकिन मैंने इस पाँच साल में उस जगह को भी ठीक कर लिया और मुझे यह पता था कि पाँच साल बाद मुझे कहाँ भेज दिया जाएगा और उसके लिए मैंने उस जगह पर काम किया। मेरे पास यही टाइम था काम करने के लिए और मैं खोया नहीं। मैं राजा तो ज़रूर था, लेकिन मैं यह भी नहीं भूला कि मेरा आने वाला टाइम कैसा होगा और मैंने मेरी भविष्य की प्लानिंग की और उस पर काम करना भी शुरू किया। दोस्तों, अब जब वह राजा जाता है तब वो खुश होते हुए जाता है और अपनी सारी सेविंग्स को भी अपने साथ में ले जाता है जो उसने पिछले पाँच साल में इकट्ठा कर ली थी। दोस्तों, राजा बनने के बाद उसने ज़्यादा खर्च भी नहीं किया और उसने अपना फ्यूचर संभाला और उसने काम किया उसके ऊपर। दोस्तों, हमें इस कहानी से यह सीखने को मिलता है कि हमें अपनी ज़िंदगी में अपनी लाइफ को अच्छी बनाने के लिए कुछ ही टाइम मिलता है। अगर आप मेरी एज के हो और आपकी एज सोलह से पच्चीस साल के बीच में है तो यह एज आपकी गोल्डन एज है। दोस्तों, इस एज में आपको जितना जोश मिलता है और जितनी भी आपके अंदर एक्साइटमेंट भरी हुई रहती है उतनी आपकी दूसरी एज में नहीं होती है। दोस्तों, इस एज में आपको इतनी मेहनत करनी है कि आपका फ्यूचर अच्छा हो, क्योंकि अगर आप इस एज में सिर्फ मज़े करते हो, एंजॉय करते हो तो हो सकता है कि बाकी राजाओं की तरह आपको भी एक ऐसे जंगल में जाना होगा, यानी कि एक ऐसी गरीबी में जीना पड़ेगा जहां पर आपको जानवर खा जाएंगे, यानी कि आपकी गरीबी ही आपको खा जाएगी। लेकिन दोस्तों, अगर आप उस चतुर राजा की तरह बनते हो जो लास्ट में आया था और उसकी तरह आप अपनी ज़िंदगी की प्लानिंग करते हो और उस पर काम करते हो तो आप आने वाले समय में अपनी पूरी ज़िंदगी को अच्छी तरह से निकाल सकते हो। बिल्कुल उस राजा की तरह जिसने अपने लिए उस जंगल को पूरी तरह कटवाकर उस जंगल के बजाय एक किंगडम बना दिया था, यानी कि एक पूरा अलग सा राज्य बनवाया था। दोस्तों, क्या आप अपनी ज़िंदगी का राज्य बना रहे हो या फिर आप अपने ज़िंदगी के राज्य को सिर्फ जंगल ही जंगल बनाकर रख रहे हो? बाकी का क्या ख्याल है आपका इस जानकारी के बारे में? कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें ज़रूर दें और जानकारी पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने लोगों तक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जल्द मिलते हैं एक और ऐसे ही बेहतरीन कहानी के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।